नमस्कार दर्शकू स्वागत है आप सभी का हमारे खास कारेक्रम सी हेल्थ में और आपके साथ मैं हूं डॉली भात्या दर्शकू हमारे खास कारेक्रम के माध्यम से हम चठर्चा करते हैं कुछ खास मुड़ो पर और जो मुद्धे आपकी सेखत से जड़े हुए हैं उनपर हम बात करते हैं किस तरीके से आप स्वस्त जीवन व्यतीत कर सकते हैं और क्या क्या चीजें आपको यूज नहीं करनी चाहिए क्या लापरवाही हम बरत जाते हैं कि हमारी जान पर बात आ जाती है और किस तरीके से आप अपनी सेहत में सुधार कर सकते हैं एक स्वस्त जीवन व्यतीत कर सकते हैं, बीमारियों से दूर रह सकते हैं, ये तमाम तरीके के विश्य लेकर हम हाजर होते हैं अपने इस खास कारेक्रम में और आज भी हम हाजर होएं अपने इस खास कारेक्रम को लेकर आप सभी के बीच और आज भी हम चर्चा करेंगे आपक स्टूडियो में मौचूद हैं हेल्थ एक्सपर्ट डॉक्टर अजे गुपता सबसे पहले सर आपका बहुत-बहुत स्वागत करना चाहेंगे हमारे स्टूडियो में दर्श्च को डॉक्र आजे गुपता कैंसर फिजीशन है इनके साथ ही आपको बता दूं कि डॉक्टर प्रारिटी लेते हुए आज दोनों हेल्थ एक्सपर्ट हमारे सात्थ हमारे स्टूडियो में मौक्यू थे दर्श्र को आज का विष है घ्या प्लास्टिक से कैंसर हो सकता है ख्या प्लास्टिक क्वास्टिक हैं किसी भी फार्म में उस पर बात करेंगे और आज हमारे साथ यह एक्सपर्स हमारी बातों का जवाब देंगे तो सबसे पहले मैं शुर्वात आपके साथ क्योंकि आप एक घर भी चलाती हैं क्लीनिक भी चलाती हैं मरीजों को भी देखती हैं तो एक मदर एक फैमिली में होने के नाते आप क्या देखिया हम कि प्लास्टिक का कितना शुखता हो कि आज कल प्लास्टिक की बिना कोई जीवन नहीं है हर चीज चाहे वो खाने की है, हमारे जाव मैदिसेन है, क्यारी बैक्स हैं, कोई पजार से कोई समान लेके आता है, तो हर पेकिंग जो हर प्लास्टिक ही बनी गई है, तो बहुतल डपैंड हो गए हैं अब लोग प्लास्टिक के ऊपर जी लेकिन डॉक्टर जाब क्योंकि आज का मुद्धा है क्या प्लास्टिक से Cancern हो सकता है। तो इस मुद्धे पर तो हम बात करी रहे हैं पर उससे पेले में आपसे हैं यह पर जानना चाहूंगी कि प्लास्टिक में किसलिक निए किस तरीके के टॉक्सिन होते हैं या आपसे पूछना चाहूंगे प्लास्टिक के अंदर कुछ टॉक्सिंस होते हैं जो कि हमारे शरीक के लिए बहुत हानकारक है इनमें खास्तों से जो टॉक्सिंस है एक बीपी एक कंपाउंड होता है इसको भीस फिनाइव फिनॉल एक एक कंपाउंड है एक कंपाउंड होता है स्टाइरीन ये कुछ खास प्लास्टिक के अंदर मिलाया जाता है और एक जो डायॉक्सिन करके कंपाउंड होता है जो के आम तोर पे मिक्स नहीं होता है जल प्लास्टिक के जलाने से वो एन्वायरमेंट में मिक्स होता है तो ये यह सारी प्रॉलम्स के लिए जो हैल्थ के लिए जिम्यदार है इसमें जो बीपी एक करके जो कंपाउंड है और डी एच इपी जो कंपाउंड है यह इनके अंदर जो केमिकल्स हैं यह केमिकल्स इस्ट्रोजनिक होते हैं एक इस्ट्रोजन हार्मोन होता है बोडी के अंदर व को डिस्ट्रिमारों का मैं को दिस्ट्रित्र का कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर, यह तीन तरह का जो कैंसर हैं, यह हर्मों से कैंसर को ख़र सकते हैं इसके अलावा जो इस्टाइरीन एक compound है एक खास plastic के अंदर होता है यह nervous system पे इफेक्ट डालता है इससे memory loss हो सकता है और यह carcin हो जाने की है cancer भी कर सकता है डायॉक्सिन एक compound है वो भी hormones disbalance करता है और जो infertility जो लोगों में होती है, इन्फरेटिल के जी रेस्पोंसिबल है, और प्रेगनेंट लेडिज के अगर ये एक्सपोज हो जाए, तो ये बच्चों में भी पहुंच सकता है, और कंजनाइटल एनमोली जो होती है, क्लेफ्ट लेप, पैलेट वगरे जैसे, ये इन बच्चों मे इसको टोटली बेंट कर दिया है, कुछ स्टैक प्लास्टिक दिन में ये केमिकल्स जाधा होते है, तो ये बॉड़ी के लिए हजाडर से है, डॉक्टर सब काफी सारे केमिकल्स आपने बताए, कंपाउंड बताएं, ये मिलाएं क्यों जाते हैं, पॉलिफिन के इसका मिलान है, वो प्लास्टिक में की जो शाइन है, उसको बढ़ाता है, तो इसलिए लोग इसको बिलाते हैं, बिना इसकी जो प्लास्टिक है, वो एक तो एक तो एक्सपेंसिब भी हो जाती है, और दूसरा उसकी दूरबिलिटी कम हो जाती है, इसलिए ये लोग इस प्लास्टिक को इन केमिकल्स को आप मिलाते हैं. इन तमाम सवालों पर आज हम बात कर रहे हैं हमारे हेल्थ एक्सपर्ट्स के साथ। क्या प्रभाव पड़ रहे हैं जैसे मैं आभी आप लोगो बताया कि इसके अंदर जो केमिकल्स होते हैं यह जैसे पानी की वोटल है, प्लास्टिक की वोटल है, तो प्लास्टिक के अंदर यह जो इसन निकल के और वो बॉडी के अंदर पहुंछ सकते हैं जैसे हम प्लास्टिक को सब और सब जलाते हैं तो ज़लाने से यह प्लास्टिक के अंदर में जनाने वह एस निवारिमेंट नहीं जना है उ मति में जाता है जिस पर टायनक आचता है और यह एनिमेल में से रह्ता है छोग मीट वागदे हैं तो यह निवाल lattice पाताrick उछ वंश yatво और यह जो टॉक्सिक सब्स्टेंस है वो किसी भी यूमन बीग में जाके और अपने जो दुस परवनाम है वो देखे जी डॉक्टर क्या पानी की बोतल प्रिज में रखना क्योंकि अभी एक मौसम भी चल रहा है गर्मी का और लोग थंडा पानी पीना पसंद करते हैं तो प् अब अब बागी जो डिस्पोसिबल बॉटल जो मैंने आपको बताया वो तो एक बर यूस करने के बाद डिस्पोस करते हैं उन दोबारा से यूस निकरना चाहिए जी डॉक्तर साब हम लोग ट्रैवलिंग में जब भी जाते हैं या बाहर जब निकलते हैं तो गर्मी इतनी इसका भी हमारे शरील पर दुष्प्रधाग पड़ता है यह विल्कुल ठीक है जो क्योंकि जो प्लास्टिक है एक्शली नॉर्मल टेम्परिचर पर यह प्लास्टिक के अंदर जो केमिकल होते हैं वो पानी में डिसॉब नहीं होते हैं लेकिन जैसे टेम्परिश से पाई है कॉफी तो उसके अंदर मिक्स हो सकते हैं और फिर यह बॉडी के अंदर पहुंच के जैसे मैंने आपको बताया कि कार्सिनोजनिक भी है यह निरो टॉक्सिक भी है फार्टिलिटी पे एफेक्ट डालता है तो इस तरह से यह बॉडी के लिए हाम कर सकता है अगर हम अगर हाँ प्लस्टिक की अगर है और अपने टॉक्सिंस बहुत कम होते हैं जो टॉक्सिन्स हैं हो पानी के अंदर या फूर आइटम की साथ यह अपना एफेक्ट डालिए के लुग क्लास्टिक की जो बात की डोनों में क्या काम्बिनेशन है क्या निर्भर करता है यह प्ल तो उसमें कुछ नंबर हैं वो एमबोज होते हैं आप पीछे अगर उसको देखेंगी तो उनके वो एमबोज होते है नंबर एक से लेकि साथ तक ये नंबर उसमें है और इसमें जो थ्री, शेक्स, एंग सेवन जो तीन तरह की जो नंबर वाली फ्लास्टिक होती है वो जादा तर जो मिनरल वाटर बोटल हम लोग यूज कर रहे है उसमें नंबर सेवन वाला जो प्लास्टिक हो यूज के जा रहा है नंबर थ्री भी प्लास्टिक होती है नंबर थ्री जादा तर पीवी सी जो होती है जैसे हम पैक्स वगरे होते हैं जैसे हम टॉइस होते हैं उनमें PVC करके जो प्लास्टिक वो यूज़ होती है वो बहुत हार्मफुल होती है उसके अंदर वी पी एक जो जो कमपाउंड हो होता है जो की बोडी के लिए बहुत हार्मफुल है इसके साथ ही अगर जो डिस्पोसिविल आइटम है जैसे प्लास्टिक के कप हैं स्पून है जो प्लास्टिक मिक्स होता है तो इस तरह से जो 3, 6, 7 नमबर वाली जो प्लास्टिक है वो हामफुल है इसके अंदर टॉक्सिंस बहुत जादा होती है बाकि जो जितनी प्लास्टिक है 1, 2, 4, 6, 2, 5 ये प्लास्टिक सेफ है ये जितने भी ब्रांड़िट अच्छी कमपनी करते हैं उनमें ये नमबर वाली प्लास्टिक का जो नमबर है वो हमेशा हम लोगों को चेक करना चाहिए कि अगर ये 3, 6, 7 वाली कोई प्लास्टिक यूज आप कर रहे है तो उसको आपको डिस्पोज आप कर देना चाहिए वो सिंगल यूज करना चाहिए उसको कभी खास बात अपनी कंट्री में ये है क्योंकि क्वालिटी कंट्रोल नहीं है हमें ये नहीं पता होता कि इसके अंदर प्लास्टिक कॉंसी वाली क्वालिटी है तो ये केमिकल उसमें कई गुना जादा हो सकते हैं इसलिए हमेशा कोशिश करें कि जो क्वालिटी है प्लास्टि का यूज कम से कम करें जहां अगर हो सकता है कोई अल्टरनेटिव है गलास है या कोई स्टील है हम लोग उसका यूज करें बजाए प्लास्टिक का जी डॉक्टर साफ अभी आपने टॉइस की बात की थी जो बच्चे खिलोनों से खेलते हैं जब हम देखते हैं बच्चा रोत जो टॉइस होते हैं वह बिल्कुल हार्मफूल होते हैं बैसे तो बच्चों पूश को आम दूर रखना चाहिए कभी इस तरह की नहीं दीजू कुछ ब्रांडइड ऐसी टॉइस होते हैं जो कि लाउग की जा सकते हैं लिकिंशों को चेक करना चाहिए जैसे मैंने आग बता तोइस वगेर को यूज करते हैं तो दर्शिकों को एक बार फिर से बता दें कि आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौचूथ हैं Cancer Physician Dr. आजे गुपता और Radiologist Dr. बविता गुपता जिनके साथ आज हम बात कर रहे हैं Cancer किस तरीके से होता है कौन-कौन से होते हैं यह हम तमाम चर्चा कर चुके हैं दॉक्टर साथ लेकिन आज हम बात करें हैं क्या प्लास्टिक से Cancer हो सकता है और दॉक्टर साथ तमाम महतवूल जानकारियां दे रहे हैं हमको क्योंकि दिन भर हम लोग काफी सारी ऐसी चीज़ों का यूज करते हैं जो प्लास्टिक की होती हैं बच्चे हो, बड़े हो, महिलाए हो या पुरुश हो हम अपनी दिन चर्या में प्लास्टिक में इतना जादा हम लोग डिपेंट हो गए हैं कि हम बहुत सारी चीज़ें प्लास्टिक की यूज करते हैं अगर प्लास्टिक से Cancer हो सकता है तो आपको इससे बच कर रहना चाहिए डॉक्टर साब में आपको बताया कि किस नंबर की प्लास्टिक आपके लिए सही हो सकती है लेकिन फिर भी जितना हो सके आप प्लास्टिक का यूज करें जानें के डॉक्टर साब से और मैम से कि किस तरीके से और चारी चीज़ों में अगर प्लास्टिक का यूज हो रहा है करें लेकिन यहां हमें रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद जल्द हादर होगे क्या खराई कि मैं कारा जाएं गर्मक्रोवेब के लिए में उसका अपैं गर्मक्रोवेब नहीं है तो तो इसमें टॉसमें होचा जाते हैं उसमें टॉसमें रिडमस्छादे हैं यहां हम कावफ़ होगे। के लिए? नी, माईक्रोवेव में क्या और क्या अब क्रिंदिक की जा सकते, इस खाली जो जो Microwave friendly है थे उस ही रुदिक है तो आपका क्यों यह होगा कि Microwave में क्या जो प्लस्टिक में जो आप उसको गरम करते हो, क्या वो रेकमेंद कर तो उसमें जो सु रिखमनेटेट है वो ही सियफ है और आपसे आप क्या लेना है इसमें प्लास्टिक को बर्न करने माला एक तो रहे है लेकिन सर अभी 15 मिनिट रह गया है ना अच्छा 15 निट रहे हैं, तो क्या हो गया? ला तो बढ़ा भी कितना है? कि हम ले निट सकते हैं , जो अच्छा track वह गार वाइड करते हैं जो बीमार्यां पड रही है अब फ्लास्टिक के और क्या harmful effect हो सकते है Plस्टिक के बज़ा harmful effect than what I have told you एक है ये बच्छे tiffin जो ले चाते हैं tiffin box जो ले चाते हैं वो मैडम को दाव है वो बी plastic के लिकिन 99% प्लस्टिक के होते हैं बीजर पैन और फोन कवर भी प्रस्टिक ही प्लास्टिक टेफिट घाए। विजग की बोटल जैसे रखते हैं पाले ना। भीज़ों कह लिए ना। माईक्रोवेब का हो गया बच्छों का टिफिन टिर हो गया। उसके जगे क्या कुछ और अल्टरनेटिव है कि प्लास्टिक के कंटेनर में ले जा है और यह जो बर्न करने से क्या हार हो है प्लास्टिक को ठीक है आप में प्लास्टिक यूज के तो बताई थी यह क्या इपक्त है अब प्लास्टिक बर्न के क्या इपक्त है प्लास्टिक बन के भी तो प्लास्टिकी है चलिए स्टार्ट करें ब्रेक के बाद एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे खास कारेकरम सी हेल्थ में और आपके साथ मैं हूँ दॉली भात यादर शुक्त आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौझूद हैं दो खास महमान दो हैल्थ ऐक्सपर्ट अपने आप में जो आपकी सहत से जड़ा होआ है तो अगर हो सकता है, तौ आपको बेहट बच के रहने की जरूरत है लेकिन इस दिनचर्या में, इस भागदोर भारी जिन्देगी में, आप प्लास्टिक का यूज गरने से बच सकते हैं किस तरहिके की प्लास्टिक आपको यूज करने है तमाम सवाल जिनके जवाब दे रहे हैं हमारे हैथ एक्सपर्ट देखबा फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत करना चाहेंगे हमारे स्टूडियो में सबसे पहले सवाल मैम आपसे करना चाहेंगे कि आजकल जो बच्चे तो कैसे बच्चे और क्या हो सता है उससे कैसे बच्चे क्या हो सकता है जै श्यक củिता से वेखिए फिले यह बहूं बिल्कुल और विसे हम लोगों का तो यह होता है कि फूद अगर हम रख रहे हैं तो उसमें गरम खाना ना रखे पहले उसको ठड़ा कर लें बिल्कुल तभी उसको टिफिन में रखें फिर उसको बच्चे को ले जाए ज़िए अगर जो टॉक्सिस होते हैं वो फूद में रि जो खाना है क्या यह सोच सही है यह तो है लेकिन सिंगल यूज के लिए तो कोई हाम नहीं है लेकिन उसको बार-बर यूज निकरना चाहिए अगर बजार से पैक खाना मंगाते हैं डिस्पोजिबल बोल जो आते हैं उसमें अगर हम माइक्रोवेब में डारेक्ली रख देत करने के लिए तो वह बहुत हमफुल है वह यूज नहीं करना चाहिए उसको प्रॉपरली माइक्रोवेब जो कंटीनर से उसमें चांसर करके तब ही फूट को हीट करना चाहिए बिल्कुल डॉक्तर साब अभी ब्रेक पर जाने से पहले आपम जिस तरह किसे बताया कि आप सिंगिल यूज कर रहें तब तो कोई बाद नहीं है कि आपने किया यह यूज एंट तो लेकिन जो प्लास्टिक का कंटीनर जिसको आपको रेगुलर्ली यूज करना है उसका क्वालिटी इस्यू बहुत बढ़ा है और जो क्वालिटी जैसे मैंने बताया कि खास और से 3, 6, 7 वाले जो क्वालिटी है वो खराब क्वालिटी है और उसकी वज़ए से लॉंग टर्म जो अगर आप एक्सपोज हैं उससे तो वो बादी के लिए हामफूल हो सकता है तो जब भी आप पानी वगरे का प्रीज बगरे में जैसे बोडल बगरे रखते हैं तो आप वही क्वालिटी यूज करें जो कि अच्छी हो और ब्रांडिट कंपनी बिल्कुल मैं यह पर बात करें प्लास्टिक के हमने दुरुपयों की बात की प्लास्टिक जब हम यूज करते हैं तो उसकी बात की डिस्पोज कैसे करें प्लास्टिक क्योंकि हम देखते हैं कि वेस्ट हमारे घर के प्लास्टिक जो होती है उसको एक बड़ा कार्टन या कंटेनर कोई रख लें अपने घर के कॉर्णर में उसमें इखटा करते रहें फिर वो उसको दे दिया जाता है किसी कबाड़ी वाले को या फॉर री सैक्लिंग इस तरह से इसका प्रॉपर प्लास्टिक करें और उसको को री साइकल के जाता है बजाए इसके कि आप उसमें कोई भी बिची डाल गे और उसको आप सबक पर डाल दें प्लास्टिक के क्योंकि यही प्रॉलम नहीं है प्लास्टिक के और प्लास्टिक के और प्लास्टिक का उसमें आपने कुछ फूड आइटम लेकर भाहर फैंक दिया तो उसको जानवर खा जाता है क्योंकि यह डिजॉब नहीं होती है प्लास्टिक इसलिए वो उसके इंटस्टीन में जाके फस जाती है और प्लास्टिक करती है जितने बैटनरी डॉक्टर्स हैं उसमें मेहनobyl काफी जो सबसे वड़ी प्लोम उनको फ्लेशकरणी होती है वो इइंटस्टायम प्लास्टिक के और वो प्लास्टिक की वजय से हैं, तो कही सारे उपरेशन उनको जानवरों की करने पड़ते हैं इस प्लास्टिक की वजय से, दूसरा ये प्लास्टिक जैसे आप लेते हो आप जगा जगा आप देखोगे कि नालियां बन दोगी है, ये बहुत बड़ा इस्यू है, क्योंकि ये प्लास्टिक लोग सारक पे फैंक देते हैं, हवा से वो नाली में चला जाता है और वो उस्यूर लाइन को इसको ब्लॉक कर देता है, और जगे-जगे-जगे क्योंकि ये प्लास्टिक गलती नहीं है, इसलिए ये सबसे बड़ा प्रॉलम है थी, सालों आप प्लास्टि प्लास्टिक को का एक ही तरीका है, उसको आप रिसाइकल करें, ये फैक्टरी वगरे जो तीन जहां ही बनती है, वहां ही वापस प्लास्टिक पहुंचे, पॉलिथीन पहुंचे, और वो उसको कला कर फिर उसको रिसाइकल करें, ये एक तरीका हो जगता है, दूसरा आप ज प्लास्टिक की अपने रोड बनाना शुरू कर दें प्लास्टिक से पॉलित दिन मगरे तो इससे बढ़िया कोई उपाय नहीं होगा क्योंकि plastic से बनने वाली जो सडकें है उसमें एक तो waterproof होती हैं उसका जो बहुत लंबे time तक वो plastic की जो सडक बनेगी प्लास्टिक से अगर बनेगी तो उसकी durability बहुत अच्छी होती है क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और वो जो और तरीके हैं उनके साथ उसको मिक्स अप करके भी बनाए जाए जाए जी खाली प्लास्टिक ना होके कि भी केन मिक्स विट डावर एंड अधर तिंग जो जो रोड बने की काम आसे तो उसमें यूज कर सकते हैं तो एक वाटर जी डॉक्तर साथ क्योंकि अब पंदरा जुलाइ से पॉलिथिन पे भी बैन लग रहा है तो क्या लगता है आपको कि कुछ नया चेंज आएगा क्या लोग समझ पाएंगे इसकी जो प्रदेश सरकार जो करने जा रही है कि सरकार कि करने से मैं नहीं समझता कि कोई इसका कोई हल है जब तक पबलिक के अंदर ये अवेयरनेस नहीं होगी जब तक ऑब क 물론 खुद उसके लिए तयार नहीं होगी किसी कि थोप्ले से कोई कामनी होने वाला है बल्कुर तो जब तक्तब पुलिक को यह नहीं कि खुद की समझ में आयागा कि भी ये प्लास्टिक की वेज़े से ये परेशानी हो रही है तब तक ये सॉलूशन नहीं निकल सकता है आज से 20 साल पहले तीस साल पहले भी लोग अब आपको है बनानी होगी प्लास्टिक को छोड़ना होगा बैग अपना घर सी लेके जाना पड़ेगा उस बजाय उसके कि वह वहां से पॉलिफिल ले और वह जूट वगएर की जैसे पहले चलते थी या कपड़े की बैग चलते थी उनको लोग यूज करें अगर हम बात करें पहले के टाइम में बच्चे किसी चीज के ज़्यादा नहीं करते थे पहले के टाइम में कुर्कुरे और चिट्स के पैकेट्स नहीं होते थे टौफी नहीं खाते थे बच्चे घर का बना हुआ खाना खाते थे अब बच्चों की दिमांड इतनी बढ़ है market में products इतने सारे आ गए हैं तो किस तरीके से फिर इन चीज़ों को लिया जाए नहीं एक दम आप avoid नहीं कर सकते हैं hundred percent कहीं आप किसी चीज़ को नहीं कर सकते हैं देकिन एक कोशिश की जा सकती है जिसका कोई alternative है तो आप उस alternative को यूज़ करें बजाएं उसको एक उसको आप एक तरफ चलके नहीं साब सबी चीज़ इसी की यूज़ करें अगर आपके पाद दो option हैं कि आप class यूज़ कर सकते हैं या आप इस्टील यूज़ कर सकते हैं तो आप उसको यूज़ करें बच्चों का रहा यह कि यह भी एक हैविट वाली बात है अगर आप उसको समझाएं बच्चे को भी नहीं यह कुर करें हैं या इसमें कोई plastic का कोई है बैग है इससे परिशानी तो हुज़ता बच्चा समझ जाएं लेकि कुछ हद तक तो हम उसको कम करी सकते हैं दूसरा मैंने जैसे बत जाना चाहिएंगे लोग हम देखते हैं जगे जगे कुडा जलाते हैं और कुडे में सबसे ज़दा प्लास्टिक ही होती है तो किस तरीके से वह बातावरन को और हमारी सीहर पर प्रढ़ाब जाती है पूडा जलाने से वह उसमें से जो फ्यूम्स निकलते हैं काफी हमारी बोडरी के लिए काफी टॉक्सिक होता है उसे हमारे हैल्स परभाभ रभ पढ़ता है जासे हम वाम धियुल जालाते हैं जभी प्लास्टिक को प्लास्टिक के अंदर टॉक्सिंस उते हैं जैसे मेरा भी आपको बताया तो इसमें एक डायोकिसीन करकी जो कंपॉंड तो पानी में डिजॉल नहीं होता है, तो इस सच डायरेक्ट उसका कोई परिशानी नहीं है, लेकिन जब भी उसको हम जलाते हैं प्लास्टिक को, तो यह डायोक्सिन में एक कंपाउंड है, कोई हैवी मेटल्स होती हैं, जैसे मरकरी है, तो यह एन्वायरमेंट में जाते हैं, और एन्वायरमेंट से यह पानी में डिजॉल हो जाते हैं, बिलकुल, हम लोग सांस लेते हैं हमारे अंदर जी, इसकी फ्यूम्स भी निकलती है, जैसे डायोक्सिन, जैसे कंपाउंड में बताया है, इसकी फ्यूम्स जो है, वो लंग्स पे एफेक्ट डालती है, तो लंग जैसे कि अप्शन नी होना चाहिए कि हम डिस्पोस कर लें तो प्लास्टिक को जला दें और यह प्लकुल, इसको बिलकुल ही आपको बैन करना चाहिए कर ना जलाए, और प्लास्टिक को रियूस करें, रिसाइक्ल करें, वह एक तरीका हो साँगी, जी, डोग्टर साब चलत इस समय बड़ी चल्चा में हैं कि प्लास्टिक कांसर कर सकता है, मैंने जैसे आपको बताया कि प्लास्टिक के लिव जो क्यमिकल्स हैं, वह कैंसर कर सकते हैं, लेकिन अब तक जितनी भी स्टडीज होई है, जितनी रिसर्च होई है उसके इसाफ़ सी पाया है, कि यह एनिमल योश किसाब से plastic cancer नहीं कर सकती है लेकिन अपने country में जो use हो रही है plastic उसमें कोई quality control नहीं है इसलिए हम short ही नहीं है कि जो हम plastic use कर रहे हैं क्या उसमें इतनी ज़ादा toxins हो जो cancer कर सके Match ये developed countries में तो ठीक है लेकिं developing country में हम यह short नहीं है है कि ये प्लास्टिक Cancer नहीं कर सकती है ये डबलप कंट्री में नहीं है लेकिंग डबलपिंग कंट्री में यह ह सकता है क्योंकि इसकी क्ωνुजर्ट का कोई पक्रोल नहीं है ये लॉंग टर्म एक्सोजर्स ही होता है इस वजह से हमेशा में यह लेकी चलना होगा उसे प्लास्टिक को जहां हो सके अवाइड करें। प्लास्टिक कैंसर नहीं कर सकती। प्लास्टिक को जहां हो सकती। आगर कोई अल्टैटिक मिलता है तो उसका हम यूज़ करें। प्लास्टिक को कुशिश करें कि कम से कम यूज़ कें। जी बिल्कुल मैं क्या मैंसेज देना चाहेंगे आप हमारे वी यूर्स को। हाँ ऐसे यह है कि जितने भी plastic disposable items हैं वो हमको reuse नहीं करना चाहिए उनको proper तरीके से dispose करना इखटा करके घर का जितना भी plastic है इसको proper इखटा करके dispose करना चाहिए तीसरा एक पैसे यह है कि microwave में अगर हम कोई plastic container यूज़ कर रहे हैं तो microwave friendly हो रहा जी है बिल्कुल तो आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहेंगे कि आप दोनों हमारे शो में आए और आपने तमाम जानकारियां और साथ ही भ्रांतियों को दूर किया और जानकारियां दी तो इसके लिए health experts आपका बहुत बहुत शुक्रिया दर्श्र को हमारे इस शो में फिलहाल इतना ही हम अगले शो में फिर हाजर होंगे एक नए टॉपिक के साथ सब तक के लिए आप रखे अपना खास खयाल नमस्कार झाल, जाल, तक के लिए. झाल झाल